वेलकम टू सपनों का ग्यान अगर कोई वेक्ति सपने के अंदर ये देखे कि किसी बड़े आफीसर का चोकिदार बना है दर्बान बना है या गार्ड भरती हुआ है तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाला किसी पैसे वाले किसे धनपती वाले वेक्ति का ऐसा एड़ाइजर बनेगा कि उसको दूसरे वेक्तियों के साथ जो बात करनी होगी जो उनका पैगाम किसी को पहुँचाना होगा वो उसमें उनकी हेल्प करेगा और इसी तरह अगर कोई वेक्ति सपने में देखता है कि वो गार भरती हो गया है ये चोकीदार बना है तो इसका मतलब है कि वो किसी फीमेल वरकर को अपने अंडर रखेगा और अगर उसका बिजनस या जॉब ऐसी नहीं है कि उसको फीमेल वरकर की जुरूरत पड़े तो फिर इसका मतलब है कि सपना देखने वाला अगर सिंगल है तो वो किसी से विवा करेगा और अगर मेरेड ह तो फिर इसका मतलब है कि उसके घर बेटी पैदा होगी या फिर इसका मतलब ये भी हो सकता है कि सपना देखने वाले को आने वाले समय पर बहुत ज्यादा अच्छी वेल सैटल्ड लाइफ बिताने का समय मुएसर आए इसी तरह अगर किसी ने खाब में देखा कि वो किसी राजा का दर्बान बना है किसी राजा का वो गार बना है किसी बादशागा किसी हुकमरान का वो दर्बान या चोकी दार बना है या चोबदार बना है तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाला आने वाले समय पर अपने धरम के अंडर रहते हुए एक धार्मिक लाइफ बिताएगा और अगर कोई वेक्ती सपने के अंडर ये देखे कि वो अपने एरिये के किसी अफीसर का किसी अमीर का किसी बहुत ज़्यादा धनपती वाले का वो दर्बान चोकीदार बना है तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाले को रियासत की तरफ से कंट्री की तरफ से कोई गोर्मिंट जॉब आफर होगी मैं आशा करता हूँ कि आपका सपना आपके लिए अच्छी व्याख्या बने अनुवधी चाहेंगे फिर मिलेंगे किसी नए सपने की व्याख्या के साथ